हेलो बच्चों, आप लोग कैसे हैं? आशा करता हूं कि बहुत अच्छे होंगे। पिछले टॉपिक में हम लोगों ने पढ़ा पूर्ण वर्ग बनाकर दो घात समीकरणों को हल करना, और उसके अंतर्गत हम लोगों ने जब उसको प्रूव किया था तो हमारा एक सूत्र मिला था बेटा। वो सूत्र हमारा मिला था x is equal to minus b और plus minus root b square minus four a c और अपान टू ए। बेटा पिछले लेक्चर में हम लोगों ने ये सिद्ध किया था। तो इस सूत्र को बेटा द्विघातीय सूत्र या श्रीधराचार्य सूत्र के नाम से भी जाना जाता है। इस सूत्र का उपयोग करके बेटा, इस सूत्र का उपयोग करके दो घात समीकरणों के मूल कैसे ज्ञात किए जाते हैं, आज इस पर हम डिस्कस करेंगे और इसको सॉल्व करेंगे बेटा। जैसे आपका एक इक्वेशन है बेटा, four x square, four x square बेटा और plus four root three x, plus four root three x और plus three equal to zero, plus three equal to zero. इस इक्वेशन को द्विघातीय सूत्र की सहायता से सॉल्व करना है। इसको हम कैसे सॉल्व करेंगे, इसको आप ध्यानपूर्वक अच्छे से समझें बेटा। ये आपका इक्वेशन नंबर हम फर्स्ट मान लेते हैं बेटा। हमको एक चीज मालूम है बेटा कि दो घात का जो व्यापक समीकरण होता है बेटा, दो घात का व्यापक समीकरण जो होता है बेटा, वो आपका होता है a x square plus b x और plus c equal to zero होता है। ये इक्वेशन नंबर आपका सेकंड है। अब समीकरण नंबर एक और दो, समीकरण नंबर फर्स्ट और समीकरण नंबर सेकंड, इन दोनों की हम तुलना करेंगे और समीकरण नंबर फर्स्ट और सेकंड की तुलना करके ए, बी और सी की वैल्यू हम निकालेंगे बेटा। तो यहाँ एक्स स्क्वायर का गुणांक ए है बेटा और यहाँ एक्स स्क्वायर का गुणांक फोर है। तो जो ए की वैल्यू होगी बेटा उस समीकरण नंबर एक व दो, एक व दो की तुलना करने पर, करने पर जब हम तुलना करेंगे बेटा तो ए की वैल्यू जो है वो फोर आएगी बेटा, बी की वैल्यू आपकी फोर रूट थ्री आएगी बेटा, एंड सी की वैल्यू आपकी थ्री आएगी बेटा। ये तीन वैल्यू है। अब जो द्विघातीय सूत्र है बेटा उस सूत्र को हम रखेंगे। द्विघातीय सूत्र जो आपका है वो x बराबर आपका है बेटा minus b plus minus root b square minus four a c upon two a, upon two a. इसमें जो वैल्यू हमने निकाला है उस वैल्यू को हम लोग सब्स्टिट्यूट करेंगे बेटा। जो वैल्यू हमने निकाला है ए बी और सी का, उस वैल्यू को हम लोग सब्स्टिट्यूट करेंगे। तो सब्स्टिट्यूट करने पर बेटा ये जो v की वैल्यू है ये फोर रूट थ्री है, तो v की वैल्यू हम लिख देंगे mine-, sorry, minus four root three और प्लस माइनस रूट बी की वैल्यू आपकी फोर रूट थ्री का स्क्वायर और माइनस फोर इंटू ए की वैल्यू फोर होगी बेटा और इंटू सी की वैल्यू थ्री होगी और अपान टू और इंटू ए की वैल्यू ये फोर होगी बेटा। अब आगे की बात करें तो आगे ये माइनस फोर रूट थ्री होगा बेटा और प्लस माइनस आप फोर का स्क्वायर करेंगे बेटा तो फोर का स्क्वायर सिक्सटीन आएगा और रूट थ्री का जब स्क्वायर करेंगे बेटा तो रूट थ्री का स्क्वायर आपका थ्री आएगा और सिक्सटीन का थ्री में मल्टीप्लाई होगा बेटा तो सिक्सटीन थ्री जा फोर्टी एट होगा, तो इसका पूरा जो स्क्वायर होगा बेटा ये हमारा फोर्टी एट आएगा और माइनस फोर फोर जा सिक्सटीन होगा और सिक्सटीन का थ्री में मल्टीप्लाई करेंगे तो ये भी आपका एटीन होगा, फोर्टी एट होगा और टू फोर जा ये आपका एट हो जाएगा बेटा। अब यहां पे माइनस फोर रूट थ्री और आपका ये प्लस माइनस फोर्टी एट में से फोर्टी एट माइनस होगा तो ये जीरो आएगा और अपान ये एट होगा बेटा। अब ये माइनस आपका फोर रूट थ्री होगा और जीरो का स्क्वायर रूट जीरो होता है बेटा, तो जीरो को हम यहाँ पे छोड़ देंगे, जीरो से हमको कोई मतलब नहीं है बेटा। तो minus four root three upon eight होगा बेटा, और इसको हम कैंसिल आउट करेंगे तो फोर वन जा फोर और फोर टू जा एट होगा बेटा, तो minus root three upon two, minus root three upon two, यही इस दो घात समीकरण के मूल होंगे और इसके दोनों ही मूल minus root three upon two होंगे। पहला मूल भी minus root three upon two होगा और इसका जो दूसरा मूल होगा बेटा वह भी minus root three upon two होगा। तो अतः लिख सकते हैं बेटा कि minus root three upon two और वह minus root three upon two दिए गए समीकरण के मूल हैं। दिए गए दो घात, दो घात समीकरण, समीकरण के मूल हैं बेटा, मतलब इसके मूल दोनों सेम होंगे, अर्थात यहाँ पे अल्फा का मान और बीटा का मान इक्वल होगा। तो ये हमारा क्वेश्चन है जिसको हमने दो घातीय सूत्र की सहायता से सॉल्व किया। अब इस पे एक क्वेश्चन और हम लोग अच्छे से समझेंगे। क्वेश्चन नंबर सेकंड है बेटा। क्वेश्चन नंबर सेकंड क्या है, ध्यानपूर्वक आप देखें बेटा। क्वेश्चन नंबर सेकंड जो है वो आपका है two x square minus seven x plus three is equal to zero, three is equal to zero, ये इक्वेशन नंबर फर्स्ट है। अब दो घात के व्यापक समीकरण से इसकी हम तुलना करेंगे। जो दो घात का व्यापक समीकरण है, दो घात का जो व्यापक इक्वेशन है बेटा, व्यापक समीकरण, वो हमारा होता है a x square plus b x और plus c equal to zero. ये इक्वेशन नंबर सेकंड है। दोनों इक्वेशन की तुलना करेंगे, समीकरण नंबर एक व दो की तुलना करेंगे, व दो की तुलना करने पर और समीकरण नंबर एक और दो की तुलना करेंगे तो यक्स स्क्वायर का गुणांक ए है और यहाँ यक्स स्क्वायर का गुणांक दो है बेटा, तो ए की वैल्यू दो होगी। बी की वैल्यू यहाँ पे बेटा यक्स का गुणांक बी है और यहाँ यक्स का गुणांक माइनस सेवन है, तो बी की वैल्यू माइनस सेवन होगी। एंड जो अचर पद कांस्टेंट वैल्यू है सी की वैल्यू, वो सी की वैल्यू आपकी थ्री होगी। अब आप सूत्र का प्रयोग करेंगे, दो घातीय सूत्र का प्रयोग करेंगे और ये सूत्र आपने कहा sir x is equal to minus b plus minus root b square minus four a c और अपान टू ए है। अब यहाँ पर हम वैल्यू को सब्स्टिट्यूट करेंगे, ए बी और सी तीनों वैल्यू को ध्यानपूर्वक हम रखेंगे। तो यहाँ पे माइनस है बेटा और b की वैल्यू माइनस सेवन है तो ये माइनस सेवन हो गया, प्लस माइनस रूट बी की वैल्यू माइनस सेवन है, इसका हमने स्क्वायर कर दिया, माइनस फोर इंटू ए की वैल्यू टू है बेटा और इंटू सी की वैल्यू थ्री है बेटा और अपान टू ए है तो टू इंटू ए की जो वैल्यू है ये आपकी टू हो जाएगी। ये माइनस माइनस का जो मल्टीप्लाई होगा बेटा वो प्लस सेवन आएगा और प्लस माइनस ये सेवन का जो स्क्वायर है बेटा फोर्टी नाइन होगा और माइनस फोर टू जा एट और एट थ्री जा ट्वेंटी फोर और अपान टू टू जा आपका फोर होगा बेटा। तो ये आपका सेवन होगा प्लस माइनस फोर्टी नाइन में से ट्वेंटी फोर माइनस करेंगे बेटा तो नाइन में से फोर गया आपका फाइव आएगा और फोर में से टू गया आपका टू आएगा बेटा और अपान ये फोर हो जाएगा। ये आपका हो जाएगा बेटा सेवन प्लस माइनस और पच्चीस का जो स्क्वायर रूट होगा बेटा, पच्चीस का स्क्वायर रूट पाँच होगा और ये आपका चार आ जाएगा बेटा। अब यहाँ पे दो वैल्यू पॉसिबल है बेटा, एक तो पॉजिटिव मान लेंगे और दूसरा हम इसका निगेटिव वैल्यू लेंगे, पॉजिटिव वैल्यू और निगेटिव वैल्यू दो वैल्यू लेंगे बेटा। तो यक्स की जो वैल्यू आएगी बेटा, यक्स की वैल्यू एक बार तो हम पॉजिटिव चिन्ह लेंगे बेटा, तो seven plus five upon four होगा और एक बार हम इसका निगेटिव वैल्यू लेंगे, निगेटिव वैल्यू तो seven minus five upon four.
इसको हम सॉल्व करेंगे बेटा तो सेवन में फाइव ऐड होगा तो आपका ट्वेल्व आएगा, ट्वेल्व अपान फोर होगा, और सेवन में से फाइव माइनस जाएगा बेटा तो आपका टू अपान फोर होगा बेटा। अब यहाँ पे फोर वन जा फोर और फोर थ्री जा ट्वेल्व, फोर से ट्वेल्व को कैंसिल आउट करेंगे तो थ्री आएगा, और टू से फोर को कैंसिल आउट करेंगे तो टू वन जा टू और टू वन जा टू और टू टू जा फोर, तो ये आपका वन अपान टू होगा बेटा। तो इसमें बेटा अतः हम लिख सकते हैं, अतः हम लिख सकते हैं कि थ्री व वन अपान टू दिए हुए दिए हुए दिए हुए दो घात समीकरण के समीकरण के मूल हैं बेटा, दिए हुए दो घात समीकरण के मूल हैं। तो आप लोगों ने दो घात सूत्र के आधार पर, श्रीधराचार्य सूत्र के आधार पर द्विघात समीकरण के मूल कैसे निकाले जाते हैं, इसको आज अच्छे से देखा बेटा। बेटा आप लाइफ में यदि आपको आगे बढ़ना है तो आपको अपनी दृढ़ इच्छा शक्ति बहुत मजबूत करनी पड़ेगी। आपको कम से कम अपने फ्रेंड सर्किल को छोटा करना पड़ेगा बेटा, और जो अपना एम है, अपना टारगेट है, उस टारगेट को तब तक फॉलो करते जाना, तब तक फॉलो करते जाना, तब तक फॉलो करते जाना है जब तक उस टारगेट या उस मंजिल तक आप ना पहुंच जाए। बीच में आपको तमाम लोग भ्रम करने वाले मिलेंगे, ऐसे बच्चे, ऐसे बच्चियां, ऐसे लोग, वैसा समाज, ऐसी चीज़ें, वैसी चीज़ें। इन सब चीज़ों को आप छोड़ करके केवल अपने मेन टारगेट की तरह एम करेंगे। और जैसे अर्जुन ने केवल मछली की आंख को एम किया, मछली को नहीं देखा, केवल उसकी आंख को एम के एम को टारगेट करके तीर चलाया, उसी प्रकार बेटा आप अपने एम को टारगेट करके उसका तब तक पीछा करेंगे जब तक आप सफल ना हो जाए। और सफल होने के बाद बेटा सारी दुनिया अपनी हो जाती है और सारे ऐशो आराम अपने हो जाते हैं। तो युवा बच्चों से ध्यान, मतलब युवा बच्चों से अपील है कि वो अपने मार्ग से बिल्कुल ना भटके और अपने एम की तरफ, अपने लक्ष्य की तरफ अच्छे से बढ़ते जाए, बढ़ते जाए, बढ़ते जाए, सफलता जरूर मिलेगी बेटा। तो आशा करता हूँ ये वीडियो आपको पसंद आया होगा बेटा। कृपया वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करें बेटा। जय हिंद।